हेलो दोस्तों, तो आ गई है JSSC CGL का BIG UPDATE. तो आप जानेंगे कि JSSC CGL का कब होगा Exam और बहुत सारे आज latest update जानने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखेंगे, बहुत सारी जानकारी प्राप्त होने वाले हैं। जैसे देखिए कि उत्पाद सिपाही का दौड़ के लिए कब एडमिट कार्ड डाउनलोड का ऑप्शंस आएगा और JSSC CGL का जो है Exam कब तक होगा, ठीक है। और भी जैसे आज हम लोग जाने जानने वाले हैं, जैसे कि नगर पालिका का Exam कब होगा, कब होना था और अब कब होगा, सारे चीज़ का अभी BIG UPDATE आपको देने वाले हैं। लैब असिस्टेंट का रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए एलडीसी जो आने वाली वैकेंसीज है और कौन-कौन सी वैकेंसीज है, ये सब के बारे में अभी आपको मैं सारा चीज़ डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो एकदम ध्यान से सुनेंगे, अच्छे से सुनेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं बताऊंगा कि JSSC CGL का जो BIG UPDATE ये है कि आपका ये जो 14 से 15 अक्टूबर के बीच में होने थे वो नहीं हो पाएंगे, क्योंकि इलेक्शंस का दौर चल रहा है, इलेक्शन के चलते बहुत लेट होंगे, ठीक है। और वैसे भी सरकारी काम बहुत बहुत लेट से होता है, ठीक है, वो आप लोग भी जानते हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो इलेक्शंस का टाइम होता है तो सारे लोग व्यस्त हो जाते हैं, ठीक है, जिसके कारण ये संभव नहीं हो पाता है। तो ये जो है आपका 14-15 का जो Exam होना था, आपको ये डीमोटिवेट नहीं किया जा रहा है कि भाई ऐसा सर क्यों बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये 14-15 का Exam कभी नहीं हो सकता, ठीक है। और ये मैं नहीं चाहता हूँ कि ये Exam ना हो, Exam होगा, क्योंकि अभी बैठक होंगे अध्यक्ष महोदय के द्वारा। तो कुछ-कुछ जो बातें पता चली हैं, जैसे कि नवंबर का फर्स्ट वीक, अगर फर्स्ट वीक में नहीं हुआ तो आपका लास्ट नवंबर यानी कि दिसंबर में चला जाएगा, ठीक है। तो आपका जो है यानी ये देखिए 4 नवंबर से ये 10 नवंबर के बीच में जो है फर्स्ट डेट का जो है आपका ये निकल सकता है कि भाई Exam हो सकता है, अगर इलेक्शन के चलते ये डिस्टर्ब हो गया, ठीक है। इधर तो आपका दशहरा ही हो गया, दशहरा पूजा वगैरह वगैरह, अगर इसके चलते इलेक्शन के चलते अगर ये कैंसिल हो गया तब एक और डेट दिया गया है जो आपको जो है ये कब होगा, लास्ट नवंबर में हो सकता है या दिसंबर में जा सकता है। तो दोस्तों अभी आप लोग के पास बहुत टाइम है, 40 से 50 दिन है, ठीक है। ये 40 से 50 दिन में और भी जितना आपका छूटा हुआ है, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो जिनका लैंग्वेज पेपर जो है नागपुरी है, किन्हीं का खोरठा है भाई, किन्हीं का हिंदी है, तो यहाँ का सारे का जो है हिंदी और नागपुरी का कोर्स कराया जाता है। आप AD classes ऐप पे सारे कोर्स देख सकते हैं। तो भाई जितने लोग हैं जिनका ये कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है अच्छे से, तो वो अच्छे से पढ़ाई कर लेंगे, क्योंकि ये जो तैयारी होती है एक दिनों की नहीं होती है। और मैं बात बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर मैं आपका नोट्स पढ़ रहा हूं तो 85 और 90 के बीच में आ पा रहा है। तो दोस्तों अगर आप इससे ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स का ऐप में भी मैसेज है और कमेंट में भी करते हैं कि सर इतना ही हो पा रहा है, व्हाट्सअप में करते हैं, बहुत सारा मैसेज आता है। तो दोस्तों आपको इसमें जो है आपको और मेहनत करने होंगे, ठीक है, क्योंकि जो है सारे सिलेबस बढ़ा दिया गया है, वो भी free of cost on YouTube, ठीक है, एक भी रुपया नहीं लिया गया है, सारे कोर्स फ्री हैं, नोट पेड कोर्स। नागपुरी का संपूर्ण class यहाँ फ्री है। आप एकदम मेहनत करेंगे, नोट्स बनाएंगे, एकदम अभी बच्चों का जो है 85 से 90 के बीच में आ रहा है, बस इससे एबव करना चाहते हैं तो आपको जितने सेट हैं आपको AD Jharkhand classes का AD classes ऐप पे वो आप जरूर लगाएंगे। और भी सारे टेस्ट हैं वो सारे आपको मिलेंगे। और यहाँ देखिए झारखंड जीके के बारे में भी बोल दें कि झारखंड जीके का जो bullet train Jharkhand GK plus 380 page का झारखंड जीके ये पढ़ लेंगे, आपका झारखंड से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। हिंदी पेपर 2 का जो है संपूर्ण तैयारी यहाँ कराया जा रहा है। हिंदी पेपर 2 का, हिंदी पेपर 2 का एकदम बेहतरीन ढंग से जो है तैयारी कराया जा रहा है। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो इस नंबर पे कर सकते हैं, 8863884281, ठीक है। तो और मैं दोस्तों मैं बता दूं कि ये जो आपका जो है ये नवंबर का बात चल रहा था कि ये यहाँ जो है अगर आपका फर्स्ट वीक जैसे कि 4 नवंबर से 10 नवंबर के बीच ये अपडेट नहीं आया, ठीक है, इलेक्शन के चलते डिले हुआ, तो आपका जो है लास्ट नवंबर यानी कि दिसंबर में पक्का Exam होगा, ठीक है, इसे कोई नहीं रोक सकता है, ठीक ना, क्योंकि इलेक्शंस में बहुत सारे बिजी होते हैं। अगर आपका कोई घर में ही एक प्रोग्राम्स हो गया, नॉर्मल छोटा कोई प्रोग्राम हो गया, तो पूरे फैमिली लोग बिजी हो जाते हैं। इन the same way वे ये तो पूरे देश का मतलब कि इलेक्शन है, तो इसमें लोग कितने व्यस्त होंगे, सारे लोग व्यस्त हो जाते हैं, तो Exam को कंडक्ट कराना बहुत ही मुश्किल होगा।
और ये तो आपको पता ही होगा कि JSSC CGL का जो है ये आपका CBT Exam नहीं होने वाला है, ठीक है। ऑफलाइन Exam होंगे, OMR seats आपको मिलेंगे, तो वर्क तो बहुत है भाई, ठीक है, वर्क इसमें बहुत सारा होगा, तो आपको ये सब बातें पे ध्यान देनी है। अब चलिए हम लोग चलते हैं कि उत्पाद सिपाही का दौड़ कब होगा और, और जो भी है, जैसे बहुत सारे संभावित डेट निकाले गए थे, वो सारे कैलेंडर डेट को हम लोग देखेंगे फिर से आज। तो ये तो पता चल गया कि 14 से 15 को आपका Exam नहीं होने वाला है, कंफर्म कर लीजिए, ठीक है, कभी नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि ये उत्पाद सिपाही का दौड़, तो देखिए ये जो है आपका 10 नवंबर तक, 10 से 15 नवंबर के बीच में इसका कुछ अपडेट आ सकता है। अक्टूबर, सॉरी अक्टूबर, ये जो है यानी कि आपका देखिए 10 से 12 अक्टूबर के बीच में इसका कुछ अपडेट आएगा, ठीक है। उसमें आपको पता चल जाएगा कि दौड़ कब से होने हैं, ये बात आप रख लेंगे। और नहीं तो ये जो है आपका फर्स्ट वीक में भी इस, इसका भी वो होने वाला है, जैसे कि नवंबर में भी ये आएगा। अगर 10 अक्टूबर से 12 अक्टूबर के बीच में नहीं आया तो नवंबर में पक्का आएगा, ठीक है। तो ये आप रख लेंगे कि 10 से 12 के बीच में ये जरूर आएगा। और चलिए नगर पालिका का Exam जो है ये जल्द ही होगा, ठीक है, इसके लिए टेंशन ना लेंगे क्योंकि सारे संभावित तिथि बताए गए थे, ठीक है। संभावित तिथि को हम लोग लास्ट में देखेंगे। और चलिए ये लैब असिस्टेंट का जो है रिजल्ट आपका जो है लास्ट अक्टूबर में आ जाएगा, ठीक है, और बहुत ही जल्द आने वाला है। लास्ट अक्टूबर में ये इसका लैब असिस्टेंट का रिजल्ट आने वाला है। और आने वाले वैकेंसीज जो हैं बहुत सारे हैं, जैसे कि LDC हो गया, तो ये तो ट्वेल्थ लेवल पर है, जिसका भी ये class कराया जा रहा है, ठीक है। और भी वैकेंसीज हैं जो सारे अभी आ रहे हैं, ठीक है। तो एकदम जमकर तैयारी करें और अच्छे से तैयारी करें, ताकि जब आप क्वेश्चंस के सामने हो तो आप डरे ना, क्वेश्चंस को डरा दें, ठीक है। इतना बेहद और बेजोड़ तैयारी कीजिए ना कि कोई आपको हरा ना सके, ठीक है ना। तो ये सब आपको जो है बात जो है आपको ध्यान देने वाली बातें हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो है आपका ये उत्पाद सिपाही का जो है यहाँ Exam के लिए देखिए यहाँ क्या बताया गया था, मैंने वही बताया आप लोग को कि ये शारीरिक दक्षता परीक्षण यानी कि दौड़ जब होगा सितंबर से नवंबर के बीच में, अगर इतने के बीच में इलेक्शन के चलते ये हो सकता है कि लास्ट नवंबर तक आ जाए, ठीक है। अगर नहीं होता है तो ये आपका लिखित रूप में जो है परीक्षा आपका, यानी कि ये लिखित रूप में इतना संभावित है। तो ये देखिए, ये जो है आपका लास्ट नवंबर यानी कि फर्स्ट वीक में अगर आ जाए तो ठीक, अदरवाइज ये नवंबर तक आ ही जाएगा इसका। लेकिन आप हमेशा दौड़ें, ठीक है, तैयारी करें। और स्टूडेंट जो लड़के लोग हैं उनको तो ज़्यादा दौड़ना होगा, और दौड़ काफ़ी भाई वो हिम्मत वाला होता है, क्योंकि जब आप दौड़ेंगे तो बहुत ही एनर्जी लगता है। और दौड़ का प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे, एक घंटा दो घंटा, यानी कि अगर नज़दीक पहुंच जाए तो एक घंटा शाम एक घंटा सुबह दौड़ेंगे, ठीक है, ज़रूर करेंगे, क्योंकि वहाँ घड़ी कोई काम नहीं करता है। अगर आपके पास स्टॉप वॉचेज अगर हाथ में ले सकते हैं then the best, otherwise आपके पास जो है यानी कि जो ये पसीना से खराब हो जाते हैं वैसे घड़ी वहाँ नहीं चलेंगे। जैसे ही आप सात से आठ राउंड राउंड आप दौड़िएगा वहाँ जो है घड़ी खराब हो जाता है। और दौड़ने का भी मैं ट्रिक बहुत बताऊंगा कि किस प्रकार से आप दौड़ सकते हो, ठीक है, कैसे दौड़ना है, सारी चीज़ आपको मैं एक वीडियो में बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ देखिए एक ये हो गया, और भी देखिए जैसे कि ये सब सारे Exam होंगे, ठीक है। प्रयोगशाला सहायक का भी जो है रिजल्ट जल्द आने वाला है। तो बहुत सारे ऐसे हैं जो फिलहाल जल्द आएंगे, ठीक है, तो आप इस पर जो है ध्यान देंगे। देखिए तो अभी जो है महिला पर्यवेक्षिका और ये स्नातक संयुक्त जो है तकनीकी विशिष्ट ये वाला जो परीक्षा है प्रतियोगिता, और देखिए प्रारंभिक प्रशिक्षित परीक्षा, ये सब जो सारे हैं सारे में सीजीएल का ही आपका सेम रहेगा, वो नागपुरी के लिए हो या हिंदी पेपर टू के लिए हो, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं इंटरमीडिएट, देखिए एलडीसी का ही ये ओ एम आर शीट पे होने वाला है, ये वैकेंसीज जल्द ही आएंगे, ठीक है। तो आप वेट करें और ख़ुद को तैयार रखें, जब आए एकदम जोर लगा देना है इस बार, ठीक है। तो दोस्तों यही आज का BIG UPDATE था, और मैं एक आप लोग के लिए ज़रूर बढ़ाऊंगा कि ये दौड़ जो है किस प्रकार से दौड़ेंगे कि पास हो जाए। और देखिए यहाँ है एलडीसी यानी कि JSSC CGL का जो है चौदह से पंद्रह के बीच में जो है आपका ये अक्टूबर को Exam नहीं होगा, ये आपका होगा नवंबर फर्स्ट वीक यानी कि चार से दस नवंबर के बीच। अगर वो इलेक्शंस के चलते डिले डिले हुआ तो आपका हो सकता है लास्ट नवंबर में हो सकता है, यानी कि दिसंबर में। तो दोस्तों खुद को तैयार रखें, बेजोड़ रखें और इतना परिश्रम करें, इतना तैयारी करें कि एक भी प्रश्न छूटे ना, ठीक है। क्योंकि देखिए तैयारी इतनी जल्द हो नहीं जाती। आप चाहेंगे कि मैं 10 दिन में समाप्त कर दूं तो ये इम्पॉसिबल है, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, ठीक है। तो अपने आप को धोखा नहीं देना है, खुद से अच्छे से पढ़ना है, ठीक ना। और जो भी स्टूडेंट्स का मैं अपने विद्यार्थियों से ये मैं बोलना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ कि जो भी स्टूडेंट का 85 से 90 के बीच में आ रहा है, बस उसी class का और अच्छे तरीके से रिवीजन करें, आपका 90 प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो भाई ऐसे व्हाट्सएप पे मैसेज करने से नहीं होगा कि सर मेरा इतना आ रहा है, ये टेस्ट लगा रहे हैं तो इतना हो रहा है। भाई ठीक है, उतना ला रहे हैं और मेहनत करिए, 90 प्लस लाइए भाई, क्योंकि लैंग्वेज पेपर ही ऐसा पेपर होता है जो आपको सक्सेस दे दे, सफलता दे दे, ठीक है। क्योंकि ये ऑल डिपेंड्स रहता है आपका, ये जो है कि आप कितना मार्क्स ज़्यादा ला सकते हैं, ये डिपेंड करता है लैंग्वेज पेपर पर ही, ठीक है। तो आप ध्यान देंगे इस बात पर। और जेपीएससी का तो अभी नहीं होगा, लेकिन उसका भी जल्द आएगा, ठीक है। लास्ट ये दिसंबर तक जेपीएससी 11 जेपीएससी का हो सके नोटिफिकेशन आ जाए, लेकिन अभी उसका ये चांसेस नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो ये हुआ आपका आज का अपडेट। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।